वेल्कम टुदे व्लोग स्वागत करता हूं आप से फिर से एक नहीं एक नहीं व्लोग के साथ और आज कल मेरे माइंड में पता है नहीं अजीब गरीव आईडिया आ रहा है अभी जस्ट मार्केटिंग ला था ब्रेड लेने के लिए और अभी सदेना सुभा मेरे माइंड मे महां पर ट्राइ करते हैं बनाने का वीडियो को पूरा दिखेगा इसके फुल वाच चैनल पर नहीं है तो डॉंट फॉर्गेट तो प्रेस दबैल आइकन फॉर्गेटिंग नूटिपिकेशन क्योंकि इस चैनल पर आपको हर कुछ मिलने वाला है वाई अभी फिर बाहर नि आपके एडिया में लोगडाउन का क्या एफेक्ट है रास्ते में बिला बहुत दिन के बाद आपको याद होगा अभी जा रहा था जस्त पापा पुलाए थे सब्जी लेने के लिए तो रास्ते में यह मिल गया और अभी लगता है अकेले-अकेले केक खाने का एड़ाद आ और अगर मैं लेट हो गया ना तो सुन जाओंगा बाद से सबसे पहले वहां पहुंच के अब कंटिन्यू करेंगे ब्लॉग अब चलते हैं घर पर क्योंकि बहुत ज्यादा हो गया वजन सो सूट करने में नहीं बन रहा था और में जो मोटीव था आज के वीडियो में हम ल अब बेटे टोस्ट होता है या फिर टोस्टर से तोस्टर की सबसे जाद ही है अब चलते हैं तो यहां पर हम सारा चीज करते हैं तो आप भी नीचे इसको बंद कर देते हैं नहीं तो बिल्ली वगरा घुश गई तो इस समय मेरा वीडियो बनाना हो जाएगा अच्छे से त पास यह दोनों चीज हो गया टोस्टर भी हो गया और आईरन भी हो गया उपर लेके चलते हैं और देखते हैं कि सबसे बेटर किसे होता है फिलाल यह जो है ना या पर बैठ की देख रहा है हम लोगों को बनाए थे ना आज जा रहें क्या करने पता है आज हम लोग ब्रेड इतना ज्यादा बोर हो जाता है कि पूरा का पूरा अंदर में जूट का बोरा से कवर किया गया थाकि थोड़ा बहुत कर्वी मिल सके और इसलिए पूरा पूरा जैसे यहां देख सकते हो कितना सारा बोरा यह काट की नीचे फेक दिया क्या करना पढ़ रहा है एक्सपरिमे भजाज का आईडान डूट से कज्वल पे प्रशब गड़र्स आईटान है सैफिते इंदॉकर फिरपर सुखने खारसा हुआ भष्टा Lite आता है सबसे पहले जो देखंते कि तोस्टर जो है हो इसा कईसा करता है उसके बाद फिर आईडन से टोस्ट करने वाला है तो मुझे इसको प्लास्टिक से बाहर निकालना होगा सो फाइनली मैं इसे बाहर कर लेता हूं ओके दिन अब इस पे connection जाएगा connection देने के बाद मैं से देख लेता हूं काफी long term से हम लोगों ने यूज नहीं किया था इसको और इसी बाहर ने आज ये यूज हो रहा है इसका tray आपको इधर देखने को मिलेगा छोटा सा है और यहाँ पर आपको इस corner में देखने को मिलेगा तो इसको हम देख लेते हैं थोड़ा सा clear है या नहीं क्योंकि बहुत दिन से यूज नहीं किया न यह बाहर आ गया तो इसको थोड़ा सा साफ कर लेते है रब करके इसके बाद फिर इसको लगा देते हैं अंदर and finally यह तो ठीक है current अंदर में आ रहा होगा so अभी temperature सेट कर देते हैं इसको और अभी हमको थोड़ा सा crispy खाना है ज्यादा नहीं so सबसे पहले इसको 4 पर temperature कर देते हैं और finally हम जो है इसमें प्लक दे चुके हैं तो यह bread को मैं टेस्ट करने वाला हूं कि यह toaster में कैसे जाता है यह काफी छोटा bread ले लिया यह वन टू यह bread गया अंदर और finally अब मैं इसको सेट करने वाला हूं 4 पर okay तो यह हो चुका timing है यहाँ पर already set है और अब देखते हैं मैंने एक से टेर मिनट का timing set किया है और एक से टेर मिनट में देखते हैं कि कैसा toast हो जाता है तक यह toast हो रहा है तब तक मैं bread का जो starting वाला हिस्सा है उसको खा रहा हूं क्योंकि यह मुझे खाने में अच्छा लगता है और mostly आप लोगों में से भी बहुत लोगों को काफी पसंद होगा तो comment section में जरूर बताएगा कि bread का जो सबसे top level का हिस्सा होता है वो वो portion किसको प देखो किस तरीके से हो जाता है अल्रेडी होने के बाद यह बहुत गरम है इसको निकालो मैं किस पर यहां पेक मेरे पास page है इस पर लेके जाता हो इसको फेकता हूँ गोल्डेन कलर आया है यार थोड़ा फोर पेकर के मैंने एक मिनट तक जो छोड़ दिया इसमें जजादा हो काफी गरम है इसको बहाँ निकाल तो आप देख सकते हूँ कि यह था तोस्ट का कमाल और फैलाल इसको पावर में आपकार देता हूँ क्योंकि अभी अभी इसका क अप जो मेन क sağ honor कंहा है और यहां पर देख सकते हूं कि कितना क्रंची यहां आप नी यह को दिशनीन केया तोस ना मैने आपको बताया और उनिया अईता है और ऑखाने जू का और आंद कि अपस पर्फेक्ट में तोस्टाखेसh तो candidate तो कि तोस्ट है यहां पर आती है आईदे यहां पर दिक्कत है गाइस कि टोस्टर तो थोड़ा सा रेक्टेंगुलर फॉर्म में था इसलिए स्टेबल था लेकिन हमारे पास की जो आइड़न ही ये ट्रांगुलर फॉर्म में तो हमको थोड़ा साइड साइड से क्वापी की तब कर सपोर्ट लेना होगा तो मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं इंडियन पॉलेटी एंड जैन माथूर को इस तरीके से यूज कर सकता हूं तो फाइनली अब देखता हूं मेरा जो ये आटी मैनमेड तावा है ये देखते हैं किस तरीके से आप देख सकते हूं यहां पर की कनेक्शन दे रखा हूं मैं और यहां पर रेड लाइट तो बढ़ रहा है अब जब तक इसको देखता हूं कि किस तरीके से तोस्त होता है तो हमारा ब्रेट जो है कि बाहरा आ जाता आजा भाई और फाइनली मैं इस पर सेखूंगा इसे देखते हैं कि अब यार यह तो शियूप कर रहा है लग रहा है यहां पे और देखते हैं ब्रेट जो है यहां पे आप देख सकते हो कि कहीं न कहीं ड्राइ होने लगा है और इसमें से उपर में भाप भी निकलने लगा है वेपराइज होने लगा है इसके अंदर का मॉइस्च्छर या दो पड ऑफ यहां पर दोनों मैंने टोस्क प्राय किया और यहां पर दोनों डी केंस अब को मिल सकता है मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहां गॉर से देखो आप ओल्रेडी क्लियरली यहां पर आप दि आंप के आप बढ़ रहा है वही दूसरा साइड जो आप देख सकते हो इसमें वाइटनेस जादा है लेकिन हलाकि ये ट्राई तो पूरा कर रहा था इसके अंदर के मोईस्चर को ड्राई करने का लेकिन ये आईडन से हुआ है और फाइली अगर इसको मैं तोर के भी दिखाऊं तो इसमें क आइडिया ही आए ठाईए आपके पास भी अगर कुछ धासू आइडिया ये कर सकूं कि अगर आपके आइडिया को ज्यादा अपर लेबल का ओंगया तो घर से बाहर निकाल देंगे लाग पसंद आया हो तो लाइक कीजएगा शेर कीजएगा और कुश्च्राइब है हमारे महाक्ष ब्लॉग के लिए क्योंकि हर कुछ आपको मुनिटाइजेशन का प्रोसेस आपको मैं स्टो करूंगा सो बहुत सारी लोगों का सपना होता है कि इस लेवल पर पहुचे इसके बाद वो जारना चाहते है कि यूट्यूब वर्ड में क्या हो रहा है बिगनर्स के लिए तो मैं अपना सारा एक्स्पिरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ तो इसी के साथ मिलते है अगले व्लॉग में अगर ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक कीजे सेड कीजे सब्सक्राइब कीजे और अगर आपके पास भी कुछ इस तरीके के आईडिया उस हो तो आप कमीछ सेक्शन में कर सकते हो अगले ब्लॉग में तब तक लेश्टे से ट टेक केर जाहिन वन्ने मात्रम थाइंक्स पर वाचिंग